हेलो स्टुडेंट्स, वेलकुम तु स्टैंडेट थर्ड, सब्जेक्ट मैप्स, चेप्र नम्बर तू, फन विद नम्बर्स अवरिवन नोस अबाउट नम्बर्स, नम्बर किसे केते हैं वो आप सबको पता है 0 to 100 are called number यहाँ पर हमें एक पिक्चर दिया गया है और नीचे उसके according question answer दिये गए है इस चैप्टर में हम after number, before number, between number, ascending order, descending order, addition, subtraction अलग-अलग नम्बरों से केसे होता है वो हम सीखेंगे यहाँ पर कुछ बच्चे हमें tamarid seed collect करके दिखाई दे रहे है tamarid मतलब imly, imly के seeds है वो collect कर रहे है देखो राधिका है उसने 24 किया है, विकी ने 42 किया है, गोरी ने 47 किया है, सुनिल ने 38 किया है इंद्रिया ने 54 seeds collect किये है, तो यहाँ पर इस picture के according कुछ question हमें दिए गए है तो उसका answer हमें देना है first question, days collected more seeds, यहाँ पर हमने पुछा गया है कि किसने सबसे ज्यादा seeds collect किये है तो आप लोग देख सकते हो, किसने किया है children, yes, इंद्रा collected more seeds, क्योंकि उसने सबसे ज्यादा 54 seeds collect किये है question number 2, सुनील विल collect, does more seeds to be equal to wiki तो सुनील ने कितने seeds collect किये है, 38, एंद्राटी एट, एंद्राटी टू तो यहाँ पर हमें यह पूछा गया है, कि सुनील को wiki के जेतने seeds करने के लिए और कितने seeds collect करने पड़ेंगे, मतलब उसमें add करेंगे तो ही हम wiki के जितना हो पाएगा तो सुनील ने कि यह है 38, और हमें कितने करने है, equal to wiki wiki के है 42, तो 38 में हम कितने number add करें, तो answer 42 मिलेगा तो 38 प्लस 4, 39, 40, 41 and 42, तो सुनील को 4 more seeds collect करने पड़ेंगे, तभी उसका seeds wiki के बराबर होगा next, if Radhika gets 6 more seeds, C will have desk Radhika है, वो 6 more seeds collect कर लेती है, तो उसके पास अब कितने होगे तो Radhika के पास 24 seeds उसने already collect किये हुए है, और अब उसको 6 और collect करके बताना है total seeds, मतलब यहाँ भी addition होगा, 24 प्लस 6 equal to 30, अब कैसे करेंगे 24 प्लस 6 मतलब 25, 26, 27, 28, 29 and 30, तो answer आएगा, Radhika gets 6 more seeds, C will have 36 next question, how many children have more than 46, चलो चिल्डरन फटा-फट से बताओ कि किस के पास 40 से ज्यादा seeds है तो Radhika के पास तो 24 ही है, अब observe करो picture and फटा-फट से answer दो तो हम कह सकते हैं कि Vicky, Gauri and Indra get more than 40 seeds, right? next question, Des needs 3 more seeds to have 50, अभी किसको 50 seeds करने के लिए 3 or seeds चाहिए तो आप देख सकते हो कि Gauri के पास 47 seeds है, तो 47 में आप 3 add करोगे, तो answer मिलेगा 50 किसे है, तो कि 47 plus 3 मतलब 48, 49 and 50, तो Gauri needs 3 more seeds to have 50 next, Sunil has 2 seeds less than 40 and Desk has 2 seeds more than 40, तो किसके पास 40 में 2 कम हैं, और किसके पास 40 से 2 ज़्यादा हैं, तो Children, observe the picture and tell the answer, आप देख सकते हो, Sunil के पास 38 हैं, मतलब 40 से 2 कम हैं, और किसके पास 40 से 2 कम हैं, तो Gauri, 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 के पास 40 से 2 ज़्यादा हैं, तो आप देख सकते हो, कि विकी के पास 42 है, 2 ज़्यादा मतलब 42, तो अंसर आएगा, कि विकी has 2 seeds more than 40, तैंक यू चिल्टरन,